जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल sidh shabar mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, जैसा कि सभी जानते भी हैं कि दीपावली का त्यौहार नज़दीक है और उससे एक दिन पहले मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। हालांकि देखिए, टाइम तो मिल नहीं पा रहा है, बहुत कम टाइम मिल पा रहा है, लेकिन फिर भी एक ऐसी वीडियो मैं आज आपको देने वाला हूँ कि जिसमें कि किसी प्रकार की कोई सामग्री की आवश्यकता नहीं है और बहुत ही अद्भुत एक मंत्र है जो मैं आज आपको ये दीपावली में एक गिफ्ट के तौर पर देने जा रहा हूँ। देखिए, दीपावली पर किसी भी shabar mantra को सिद्ध कर सकते हैं, लेकिन कुछ shabar mantra ऐसे होते हैं कि जो लगातार काफ़ी संख्या में जाप करना पड़ता है तब जाकर के वो सिद्ध होते हैं। लेकिन कुछ shabar mantra ऐसे होते हैं कि जो एक ही रात्रि में सिद्ध हो जाते हैं, लेकिन कुछ ही होते हैं जो स्वयं सिद्ध होते हैं, उनका आप एक ही रात्रि में और भी उनमें पावर ज़्यादा से ज़्यादा आप कर सकते हैं उस मंत्र के अंदर। अगर आप दीपावली की रात्रि में या होली की रात्रि में या ग्रहण में, इन तीनों में से कभी भी उस मंत्र को जपते हैं। अब आप एक जो मैं मंत्र आपको बताने वाला हूं ना, इस मंत्र में कोई ज़्यादा बड़े विधि विधान की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ मंत्र ही मंत्र आपको जपना है। और कब तक जपना है, इस मंत्र का 31 माला का कम से कम आपका जाप होना चाहिए। तो देखिए, ये जो मंत्र है ये सर्व कार्य सिद्धि का मंत्र है। आर्थिक रूप से, व्यावसायिक रूप से या व्यापारिक दृष्टि से किसी भी प्रकार की जो सफलता है या उन्नति है उसके लिए इस मंत्र का प्रयोग आप कर सकते हैं। और इस मंत्र का 31 माला का जाप अनिवार्य है। रात्रि में, दीपावली की रात्रि में 31 माला का जाप आपको करना है। इसमें माला आप कोई सी भी ले सकते हैं, चाहे आपके पास रुद्राक्ष की हो, चाहे स्फटिक की हो, चाहे हकीक की हो, कैसी भी माला हो, उससे आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। देखिए, जिन लोगों ने रुद्राक्ष की माला पहले से ही ले रखी है, जो सिद्ध माला है, उस माला से ही आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। और ये एक तरीके से दीपावली का गिफ्ट समझिए, ये sidh mantra है। इस मंत्र में आपको ज़्यादा विधि विधान की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे कि आप दीपावली पूजन करते हैं, शाम के वक्त दीपावली पूजन करें, और रात्रि जो होती है, वैसे तो रात्रि को बोलते हैं कि भाई 9 बजे से, लेकिन इसको आप 7 बजे से 8 बजे से कभी भी इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं।
और व्यापारिक दृष्टि से या आर्थिक दृष्टि से आपकी उन्नति पूरे वर्ष भर होती रहेगी, क्योंकि ये मंत्र एक अद्भुत मंत्र है। इसमें तीनों देवों का समावेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश, तीनों देवों का। और ये मंत्र आपको अभी तक मेरे विचार से YouTube पर तो मिला नहीं होगा, क्योंकि जो भी shabar mantra है, स्वयं सिद्ध shabar mantra, वो मेरा ही चैनल, मैं ही आपको ऐसे मंत्र प्रदान करता हूँ। और बहुत से लोगों ने सिद्ध भी किए हैं और उनसे लाभ भी उनको मिला है, उन्होंने मुझे बताया भी है। तो ये जो मंत्र है ये एक ही रात्रि में करना है आपको। तो ये मंत्र मैं आपको बता देता हूँ। मंत्र इस प्रकार से है: ओम नमो महादेवी सर्व कार्य सिद्ध करणी, जो पाती पूरे ब्रह्मा विष्णु महेश, तीनों देवतन मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, श्री गुरु गोरखनाथ की दुहाई, फरो मंत्र ईश्वर वाचा। ये मंत्र है, shabar mantra है और सर्व कार्य सिद्धि के लिए है ये। मतलब कि आप का जो भी कार्य है, जो भी आपको करना है, वो आप अपने मन में धारण कीजिए। आपको प्रत्येक कार्य में आपको सफलता मिलती चली जाएगी। अब इसमें आपको करना क्या है कि एक दीपक जला लें, अगरबत्ती धूपबत्ती लगा लें, कुछ पुष्प और रोली या फिर कुमकुम केसर जो भी आपके पास हो, जो भी, जैसे कि आप महालक्ष्मी का पूजन करते हैं उस तरीके से आपको छोटा सा एक पूजन कर लेना है और सिर्फ मंत्र जाप करना है इसका 31 माला का। अब 31 माला का मतलब ये होता है कि 108 दानों की माला होती है। तो जब आपकी एक माला पूरी हो जाए, यानी 108 मंत्रों का जाप हो जाए, तो एक एक माला होती है। इस प्रकार से 31 बार आपको पूरी माला करनी है, ठीक है। क्योंकि ये मैंने इसलिए समझाया है कि बहुत से लोग होते हैं जिनको पता नहीं होता और वो बार बार पूछते रहते हैं मुझसे कि एक माला या 21 माला, 31 माला, इसका अर्थ क्या है, ठीक है। क्योंकि बहुत कुछ ऐसे हैं लोग जो कि ज़्यादा पूजा पाठ नहीं करते हैं तो उनको नहीं मालूम है, तो इसलिए मैंने उनको पूरी तरीके से इसमें ये बता दिया है। और इस मंत्र में ज़्यादा कुछ और विधि विधान करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको मंत्र जाप करना है बस। और ये एक तरह से दिवाली गिफ्ट समझिए कि आपको ऐसी चीज़ मैंने दी है कि वास्तव में तीनों देवताओं का मिश्रण है, महादेवी का मिश्रण है इस मंत्र के अंदर। बहुत शक्तिशाली मंत्र है ये। अगर आप कोई भी कार्य सिद्धि करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत शक्तिशाली मंत्र है। इसमें आप शुरुआत में संकल्प भी ले सकते हैं। अगर आपका कोई विशेष कार्य है तो उसके लिए थोड़ा सा जल हाथ में लेकर के अपना नाम बोलें, अपने पिता का नाम बोलें और अपना कार्य, जो भी आपका कार्य है कि मैं इसके लिए ये मंत्र जाप कर रहा हूं, इसमें मुझे पूर्ण सफलता मिले, और उस जल को जमीन पर छोड़ दें और उसके बाद फिर 31 माला का आप जाप करें तो आपका कार्य 100% पूरा होगा ही होगा, कोई नहीं रोक सकता है उसको। ठीक है, तो ये जो मंत्र मैंने आपको बताया, हालांकि धन प्राप्ति के लिए बहुत से मंत्र हैं जिनमें कि आप प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उनमें थोड़ा सा क्या होता है कि साधना कुछ दिन लगातार करनी पड़ती है। ठीक है, लेकिन ये जो मंत्र मैंने आपको बताया इसमें कोई ज़्यादा लंबा विधि विधान नहीं है। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी रोग निवारक मंत्र हैं, shabar mantra जो रोग निवारक हैं, वो भी एक ही रात्रि यानी दीपावली की रात्रि में ही सिद्ध हो जाते हैं। उनका कम से कम 11 माला, 21 माला इस तरीके से एक ही रात्रि में जाप करो तो वो पूर्ण रूप से सिद्ध हो जाता है। और दूसरा मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जिन्होंने जैसे कि नाभि दर्शना अप्सरा या फिर दूसरी और अप्सराओं की सामग्री ली है और वो साधना करना चाहते हैं, तो मैंने एक वीडियो डाली है जो कि shabar mantra से है, किसी भी अप्सरा को shabar mantra से सिद्ध करने वाली जो है, जिसमें 21 माला का जाप एक ही रात्रि में है। तो आप दीपावली की रात्रि में उस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं, चाहे किसी भी अप्सरा का करो। मान लिया आप नाभि दर्शना का करना चाहते हो या फिर शशि देव्या, रंभा, उर्वशी, कोई सी भी अप्सरा हो, सिर्फ आपको वहां पर नाम जोड़ना है मंत्र के अंदर, तो उसी अप्सरा का आप जाप कर सकते हैं। और ये एक रात्रि की ही साधना होगी, एक रात्रि की, क्योंकि shabar mantra से एक रात्रि की ही साधना है वो। तो इसलिए आप अगर देखिए, ये उनके लिए है जिन्होंने सामग्री ले ली है, जिनके पास सामग्री पहुंच चुकी है अप्सरा की, उनके लिए, क्योंकि वो लोग एक ही रात्रि में जो shabar mantra मैंने दिया है उससे आप कर सकते हो ये साधना संपूर्ण। ठीक है, तो अब इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। ठीक है, जो मुझे बताना था मैंने बता दिया है, और वीडियो में इसको मंत्र को मैं लिख करके भी दूंगा आपको, लिख करके तो मैंने खैर दे ही दिया है वीडियो में। और इसी के साथ अब मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। और सभी जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं, सभी को मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका त्यौहार मंगलमय हो और मेरा आशीर्वाद है आपके लिए कि आप जिस मंत्र का भी जाप करें वो आपकी साधना संपूर्ण हो। तो इसी के साथ बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस सदगुरुदेव की जय।